तो चलिए, बहुत बहुत स्वागत है एक बार जोरदार तरीके से फिर से मेरे जितने भी SSC GD के लाल हैं और specially B S F, C R P F, I T B P, S S B, C I S F, S S F और असम राइफल के जितने भी हमारे लाल हैं, बहुत बहुत कॉन्ग्रेचुलेशन। फाइनली बेसब्री से जिस चीज़ का इंतजार आप कर रहे थे वो चीज़ अनाउंस हो गई है। तो एक बार दिल से आप सबको बहुत बहुत कॉन्ग्रेचुलेशन। जिन बच्चों को सफलता मिल चुकी है, जिन बच्चों को सफलता नहीं मिली है उन्हें भी तनिक भी निराश होने की आवश्यकता नहीं बेटा, क्योंकि नेक्स्ट फॉर्म जल्दी आपके सामने अनाउंस होने वाला है और बिल्कुल आप तैयारी में लग जाइए। इस पूरे रिजल्ट के एनालिसिस को अगर हम गहराई से देखें तो एक बात तो बड़ी स्ट्रांगली समझ में आती है कि सर कहीं ना कहीं हमें रिटर्न में बेहतर स्कोर लाना होगा अगर हम चाहते हैं फाइनल डिटेल मेडिकल एग्जामिनेशन के बाद अगर इस फाइनल लिस्ट में हमारा भी नाम आए तो। आज उन्हीं बातों को बहुत गहराई से डिस्कस करेंगे। आखिर ज्वाइनिंग कब हो जानी है आपकी, इसको भी लेकर डिटेल में बात करेंगे। जैसे बच्चों का भी बड़ा प्रश्न चल रहा है कि सर क्या ज्वाइनिंग लेटर मेल पे आएगा, कॉन्टैक्ट नंबर पे आएगा? बिल्कुल अपडेट आपका उसी मेल एंड कॉन्टैक्ट नंबर पे भी आएगा, लेकिन जिस तरीके से बार बार रोजगार मेला को लेकर जिक्र हो रहा है तो थर्टी अगस्त को we are expecting कि हाँ उसी मेले में जितने भी लोकेशंस पे कर रही है हमारी इंडियन गवर्नमेंट, उसी के आधार पे वो डिस्ट्रीब्यूशन करेंगे। हैंड टू हैंड प्लान है बच्चों को ज्वाइनिंग लेटर देने का, तो ये भी प्रोजेक्ट अच्छा है। और बेसिकली अक्टूबर मंथ और सितंबर लास्ट से ही ज्वाइनिंग शुरू हो जाएगी। अलग अलग जो है जो हमारी फोर्सेज हैं, जैसे बी एस एफ है तो उनका सितंबर में भी लास्ट में शुरू हो सकता है और अक्टूबर में तो डेट आपको पता है कि पंद्रह अक्टूबर को, इक्कीस अक्टूबर को शेड्यूल लगा ही हुआ है first and second C R P F category में ज्वाइनिंग का। तो बहुत सारी चीज़ें हैं जिनको लेकर डिटेल में डिस्कशन करेंगे। इस बीच बहुत सारे बच्चों का प्रश्न ये भी चल रहा है कि सर मेरा चॉइस तो कुछ और था, चॉइस कुछ और आ गया। नहीं भाई, चॉइस देखो आपने क्रमशः ए बी सी डी दे रखा है, तो जो आपने फिल किया है वही आपका चॉइस आया है, तो इसमें बहुत घबराने की जरूरत नहीं। स्कोर भी उसमें मैटर करता है और आपने क्या चॉइसेस रखी हुई हैं उसके अनुसार वो भी मैटर करता है। अब रही बात समाज में इस चीज़ को समझने के सर कौन सी फोर्स अच्छी है कौन सी फोर्स अच्छी नहीं है, तो ये थोड़ा सा गलत बात है। मुझे लगता है कि पैरामिलिट्री फोर्स ही पूरी अच्छी है और आप उसका हिस्सा बनने जा रहे हैं, बिल्कुल बिंदास जाइए। आपने बेटा सेंट्रल गवर्नमेंट की नौकरी क्लियर की है बहुत ही जज्बे, बहुत ही जुनून, बहुत ही सच्चाई के साथ, और अगर आपने ये अचीवमेंट लिया है तो आपकी जिम्मेदारी बनती है कि इस चीज़ को आप भली भांति तरीके से एंजॉय करें और समाज में एक बढ़िया एग्जाम्पल खड़ा करें। तो आप सबको बढ़ चढ़ के इसके लिए ज्वाइनिंग करना है। बाकी बहुत सारे प्रश्न हैं जिनको लेकर के क्रमशः हम इसमें स्टेप बाय स्टेप आपका कवर करना स्टार्ट करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले जो है स्टाफ सिलेक्शन कमीशन ने फाइनली वो लिस्ट भेज दी जिसका दो हज़ार बाईस से जर्नी स्टार्ट हो जाती है। मुझे याद है अच्छे ढंग से कि जो है दस एक दो हज़ार तेईस से तेरह दो दो हज़ार तेईस तक आपका जो है एग्ज़ाम चला। बड़ा लंबा जर्नी हो जाता है, लाखों लाख बच्चे एग्ज़ाम में अपीयर होते हैं और फाइनली फिर जो C B T based exam हुआ उसका रिजल्ट आठ चार को इन्होंने जनरेट कर दिया, जो कि तेरह फरवरी तक एग्ज़ाम हुआ था। तीन लाख सत्तर हज़ार नौ सौ अट्ठानवे कैंडिडेट्स को फाइनल किया गया, जिसमें फीमेल और मेल दोनों मिला के थे। फीमेल कैंडिडेट जो थी बेटा वो चालीस हज़ार नौ सौ चौबीस थे और मेल कैंडिडेट जो थे तीन लाख तीस हज़ार चौहत्तर कैंडिडेट्स थे। फिर ऑब्वियसली ये जो रिटर्न के बाद शॉर्ट लिस्टिंग हुई P T and P S T के लिए हुई। P T and P S T में चमत्कारिक रिजल्ट आ गया। एग्जैक्टली आप देख सकते हैं कि पहले राउंड में कितने बच्चे पार्टिसिपेट किए, उनमें मात्र तीन लाख सत्तर हज़ार नौ सौ अट्ठानवे कैंडिडेट ने क्वालिफाई किया। फिर पी टी पी एस टी में बच्चे अप्लाई किए, और बिल्कुल उनका भी रिजल्ट तीस छः को आ गया, तीस जून को अपडेट कर दिया गया, जो कि तिरानवे हज़ार दो सौ अट्ठाईस कैंडिडेट्स को जो है शॉर्टलिस्ट किया गया डिटेल्ड मेडिकल एग्जामिनेशन और डिटेल्ड जो है वेरिफिकेशन ऑफ डॉक्यूमेंटेशन के लिए। और फिर डी एम ई में बच्चे प्रोसेस किए सत्रह सात से लेकर दो हज़ार तेईस से सत्रह सात आठ दो हज़ार तेईस तक पूरी आ, मेडिकल प्रक्रिया आपकी चली। तो बड़ा लंबा आप देखें कि कितना पार्टिसिपेशन, कितना रिलेशन, कहीं ना कहीं सबके पीछे जो सबसे बड़ा चीज़ रहा है बेटा वो आपका स्कोर ही रहा है। और अब दिमाग में तो रख लो अच्छे ढंग से यार कि अगर वाकई में अपने टॉप फोर्सेस और चॉइसेस फोर्सेस रखना चाहते हो तो अस्सी परसेंट के नीचे का स्कोर नहीं होना चाहिए। और ये बात मैं स्ट्रांगली इसलिए बार बार आपको ऐड करता हूँ बच्चा, क्योंकि नेक्स्ट फॉर्म फिर आपके सामने है। अभी आपकी जिम्मेदारी है कि इस बार भी आप हाथ में हाथ रखेंगे या ये जो अपॉर्चुनिटी आएंगी इसमें शत प्रतिशत सफलता लेंगे। और शत प्रतिशत सफलता का इंटेंशन है तो बिल्कुल ऑफलाइन और ऑनलाइन दोनों ही प्लेटफॉर्म पे, क्योंकि MKC के साथ जुड़ के प्रॉपर रिटर्न की तैयारी पाते हैं, प्रॉपर आपको फिजिकल ग्राउंड मिलता है, प्रॉपर मेडिकल की फैसिलिटी मिलती है। मतलब जितने स्टेज यहाँ हैं इन सारे स्टेज पे अगर सच्चाई के साथ ऑफलाइन में कोई आपको तैयार करता है इस देश में तो केवल major kalshi classes है। और we created the best result. जल्द ही आप इंटरव्यूज़ देखेंगे सिलेक्टेड बच्चों के जो सफल हुए और उनसे एक्सपीरियंसेस हम आपके जरूर शेयर करके बताएंगे। और एक बड़ी अच्छी बात मैं कहना चाहता हूँ बच्चा कि ऑफलाइन हम तीनों स्टेप पे परफेक्ट हैं, चाहे रिटर्न हो, चाहे फिजिकल हो, मेडिकल हो, हर स्टेप इंपॉर्टेंट है। कहीं भी कसर हो गई, आप तो देख ही रहे हैं परफॉर्मेंस कि कहीं भी कसर हो गई तो आप बाहर जाने हैं। तो इस बात का बहुत ध्यान रखना है बेटा कि हर स्टेप पे आपको टॉप क्लास का करना है और हर स्टेप पे करने के लिए आपको MKC से जुड़ना ही होगा। और साथ ही साथ ऑनलाइन भी हम आपको प्रोवाइड कर रहे हैं बड़े ही रीजनेबल कॉस्ट में। तो बिल्कुल अगली वैकेंसी की तैयारी में आप जुड़ सकते हैं कॉल करके nine six nine six double three double zero double three पर। अब बेसिकली इसके बाद शुरू हुई जो टोटल वैकेंसी थी वो उनचास हज़ार पाँच सौ नब्बे वैकेंसी थी और पाँच सौ सत्तानवे वैकेंसीज जो मणिपुर का इशू चल ही रहा था आपको पता ही है, तो उसको रिजर्व रखा गया। तो एग्जैक्टली वैकेंसी तो जो आपकी जा रही थी टेक्निकली वो पचास हज़ार के ऊपर की वैकेंसी थी, लेकिन पाँच सौ सत्तानवे सीट्स को यहाँ अलग रख दिया गया है। उनचास हज़ार पाँच सौ नब्बे वैकेंसीज थी टोटल, जिसमें B S F border security force बच्चा, C I S F central industrial security force, C R P F central reserve police force, S S B Sashastra Seema Bal, I T B P Indo Tibet border police force हो गई, असम राइफल हो गया, नारकोटिक कंट्रोल ब्यूरो हो गया और एस एस एफ आपका सेक्रेटरिएट सिक्योरिटी फोर्सेस। तो बिल्कुल ये जो है फोर्सेस थी जो कि A B C D E F G H के रूप में आपने ऑप्शन दिया होगा और उन्हीं को चुनने के लिए आपने प्रयास किया। बड़ा ही सिंपल प्रोसेस था, ऑनलाइन एप्लीकेशन स्टार्ट हुआ, आप लोगों ने भरा, एप्लीकेशन के बाद जो है सारी चीज़ें अपडेट हुई, कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन किस डेट पे होना था वो अपडेट हो गया, आपने एग्ज़ाम दे दिया अपना प्रॉपर तरीके से। और जैसे आपको पता है कि नॉर्मलाइजेशन लागू है, तो इसलिए हमेशा बच्चों को ध्यान रखना कि एक्यूरेसी बड़ा आप मेंटेन करना है। All India vacancies and state wise vacancies के आधार पे, रिजर्वेशन के आधार पे, border district, Naxal militancy affected district within the state, her parameter को आधार बनाते हुए एक कट ऑफ जनरेट की जाती है जो कि क्रमशः अलग अलग है। उन्हीं कड़ी में allocation to S S F, N C B और C F F has been done as per the merit cum preference of the candidate. अब प्रेफरेंसेस के आधार पे तो है ही, बट प्रेफरेंसेस में बहुत ज़रूरी आपका स्कोर हो जाता है और अवेलेबिलिटी ऑफ वैकेंसी भी डिपेंड करती है कि आपको उसमें मौका मिल पा रहा है कि नहीं मिल पा रहा है।
इसी कड़ी में अगर हम मोटा मोटा एनालिसिस करें कि हाँ गर्ल्स के लिए कितनी वैकेंसी थी सर, बॉयज़ के लिए कितनी थी, तो बिल्कुल क्लियर है कि जब हम वैकेंसीज फीमेल कैंडिडेट्स की डिटेल में जाके देखते हैं तो ब्रेकअप दिया हुआ है। ई डब्ल्यू एस कैटेगरी में फाइव सिक्स सेवन था, एस सी में एट सिक्स टू था, एस टी में फाइव टू फोर था, ओ बी सी कैटेगरी में बारह सौ था, अनरिजर्व में तेईस सौ अठहत्तर था। टोटल बोल लें तो पचपन सौ इकतीस जो है गर्ल्स कैंडिडेट्स को अलाइन करना था। जो कैंडिडेट सेलेक्टेड हुए वो देख ही रहे हैं आप, पाँच सौ सड़सठ में चार सौ चार हैं, आठ सौ बासठ में आठ सौ आठ हैं, पाँच सौ चौबीस में पाँच सौ ग्यारह हैं। इसी कड़ी में आप देखें बारह सौ में ग्यारह सौ अड़तीस हैं, अनरिजर्व में तेईस सौ अठहत्तर में से बाईस सौ छप्पन है। ओवरऑल पचपन सौ इकतीस में अगर हम देखें तो इक्यावन सौ सत्रह जो है बच्चियाँ हैं जो सफल हुई हैं इस एग्जाम में, और ये बहुत गर्व का मोमेंट है, इतनी बच्चियाँ हमारे देश की वर्दी पहनेगी। मेल कैंडिडेट्स की बात करें तो इनकी भी टोटल आप वैकेंसी देख ही रहे हैं ज़बरदस्त तरीके से, तिरालीस हज़ार आठ सौ चौरासी वैकेंसीज। और इसमें आप देख सकते हैं कैंडिडेट जो सेलेक्ट किए गए हैं टोटल, अगर हर कैटेगरी मिला दें E W S, S C, S T, समझ लो पूरी वैकेंसी फुल ही नहीं हुई है, ओ बी सी, अनरिजर्व्ड, तो आपका इकतालीस हज़ार दो सौ बासठ कैंडिडेट प्लस आठ सौ सतहत्तर जो है ई एस एम कैटेगरी के भी कैंडिडेट्स होते हैं, जो बेसिकली आप कह सकते हैं कि फ़ौज में जो सर्विंग लोग हैं उनके लिए भी है। तो इस तरीके से मेल कैटेगरी में टोटल सिलेक्शन का क्राइटेरिया आपके सामने हमने रख दिया। सिपाही नारकोटिक जैसे आपको पता ही है कि फीमेल कैंडिडेट और मेल कैंडिडेट का ज्वाइंट जो है लिस्ट अपॉइंटमेंट की बनाई गई। टोटल एक सौ पचहत्तर वैकेंसी थी, इन्होंने एक सौ पचहत्तर की एक सौ पचहत्तर सीट्स अपनी जो है वो फुलफिल कर ली है, जो कि ऑल इंडिया रैंकिंग के आधार पर जो है तैयार की गई है। इस तरीके से आप देख सकते हैं बहुत सारी डिटेल और हैं एनेक्जर में। All India vacancy for the N S B N C B था, female candidate selected against all India vacancy of S S F हो गया, female candidate selected against state U T wise vacancy of C A P F central arm police force में जितने सब कैटेगरी में था, male candidate selected against all India vacancies of S S F and male candidate selected against state U T और all the vacancy of central arm police forces. तो ये बेसिकली बेसिक डिटेल थी। As per the para fourteen of the notice examination in the event of the score of candidate in the computer based examination including N C C bonus mark, जैसे आपको पता है जब फॉर्म आया तो तभी मैंने आपको बताया था। Such cases has been resolved by the applying following criteria one after another in the given order till the tie is resolved. जैसे कहीं हुआ कि एक ही मार्क्स पे बहुत सारे बच्चे हैं तो कट ऑफ का एग्जैक्टली क्राइटेरिया क्या है, टॉप रैंकर्स कौन जा रहे हैं, तो उसमें कई आधार बनाए जाते हैं। उसमें पहला ये है कि मार्क्स इन पार्ट ए, क्योंकि आपको पता है आपका पेपर दो हिस्से में होता है, part A and part B. तो पार्ट ए का आपका जो स्कोर है और पार्ट बी का जो आपका स्कोर है ये मैटर करता है। पार्ट ए का स्कोर जिसका ज़्यादा है उसको वरीयता मिलेगी, पार्ट बी से नहीं। डेट ऑफ बर्थ, अगर आप ओल्डर हो रहे हैं तो आपको रखा जाएगा टॉप पे, अगर आप अर्ली एज हैं अभी तो प्रेफरेंसेस हैं। अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर ऑफ नेम, अगर आपका अल्फ़ाबेट ए टू जेड में पहले नाम से आ रहा है तो उसके लिए भी प्रायोरिटाइज आपको किया जाएगा। बहुत सारे कैंडिडेट हैं जिनके रिजल्ट विथ हेल्ड रखे गए हैं due to ongoing court cases. इस पर भी एक बात बड़ी क्लियर कर दूं, विथ हेल्ड केसेस जितने भी हैं, thirty vacancies kept unfilled and compliances of the various court orders, बहुत सारी चीज़ें हैं, बहुत सारे कारण हैं, इसको भी रिजर्व रखा गया है। बट विथ हेल्ड केस में मैं बता दूं कि दो तीन साल का समय मान लो, लंबा प्रोसीडिंग है, जॉब मिलेगी उसमें दिक्कत नहीं है। दो हज़ार अठारह वाले तभी दो हज़ार बाईस दो हज़ार तेईस में क्लैरिटी पाए हैं, तो उसमें घबराने की ज़रूरत नहीं है, आप अपने प्रोसेस पे बढ़ते जाइए। The result of some Candidate are kept withheld at the stage of P T, P S T, D B, D M E, R M E due to suspected जो है malpractices. Accordingly the result of three one three three seven candidate has been kept withheld. तो ये एक बड़ी समस्या है, कुछ ना कुछ तो इशू है, देखिए कैसे रिजॉल्व होता है। इस बार हमारी एक्सपेक्टेशन है कि ये प्रक्रिया काफ़ी फास्ट तरीके से डन कर ली जाएगी। तो ये रहा आपका criteria. In view of the above the selected list of male and female candidate who are provisionally selected for the appointment to the various C A P F Central Armed Police Forces on the basis of the Constable G D in Central Armed Police Force C A P F, S S F, Assam Rifle and Sipahi Narcotic Control Bureau examination दो हज़ार बाईस, उसको कैटेगराइज कर दिया गया। लिस्ट जो बनाई गई उनचास सौ अट्ठासी जो है हमारे गर्ल्स कैंडिडेट हैं और चालीस हज़ार दो सौ उनतीस जो है हमारे वो मेल कैंडिडेट हैं जिनको फाइनली सेलेक्ट कर लिया गया। और हेल्ड में तेरह सौ सैंतीस कैंडिडेट हैं जिनको जो है विथ हेल्ड में रख दिया गया है, जो अब कानूनी प्रक्रिया से गुजरेंगे अपनी ज्वाइनिंग के लिए। बट हाँ, आशा ये इनके लिए भी वही होती है कि ये आगे चल के ज्वाइन करेंगे अगर इनमें किसी तरह की दिक्कत नहीं होगी तो। बट अभी जैसा कि दिक्कत लगी हमारे जो है सेंट्रल आर्म पुलिस फोर्स को, तो उन्होंने इस कैटेगरी में इसको डाल दिया। Candidate qualify against all India vacancy of Sipahi in C B, cut off आप देख ही रहे हैं एक सौ पैंतालीस का चला गया है और अनरिजर्व की बात कर लें तो एक सौ सैंतालीस का कट ऑफ चला गया है। इसी तरीके जो है अदर हम सेगमेंट देखना शुरू कर दें, female candidate qualified against all India vacancies आप एस एस एफ स्कोर देख ही रहे हैं, ई डब्ल्यू एस कैटेगरी एक सौ चालीस है, बाकी you are में आपका एक सौ बयालीस है, बहुत अंतर नहीं होता। ओ बी सी का भी देख लें तो ऑलमोस्ट वही आपको देखने को मिलेगा। तो इसी तरीके सबकी वैकेंसीज इसमें वेल डिफाइंड है। अब हर स्टेट का क्राइटेरिया आप देख ही रहे हैं। बेसिकली मेरे उत्तर प्रदेश के बच्चे बड़े चिंतित रहते हैं, इस बार हाईएस्ट कट ऑफ अगर हम टेक्निकली देखने की कोशिश करें तो जो है वो आ, देखने को मिला है उत्तर प्रदेश का ही। तो ये बड़ा इंटरेस्टिंग चीज़ है। तो चलिए हम लोग देखते हैं। हाँ, तो आइए ओवरऑल एनालिसिस कर लेते हैं बैठ के एक बार। तो बिल्कुल आप देख सकते हैं उत्तर प्रदेश का इस बार कट ऑफ ठीक ठाक देखने को मिला है। बी एस एफ का एज यूजुअल जैसे कम रहता है, बट ओवरऑल अगर हम देखें तो सी आर पी एफ में अराउंड वन थर्टी फाइव जो है ई डब्ल्यू एस कैटेगरी में गया हुआ है, जो कि जनरल एरियाज़ की बात कर रहे हैं, वहीं बॉर्डर एरियाज़ में एक सौ चौदह के आसपास गया हुआ है। I T B P का ठीक ठाक कट ऑफ गया हुआ है। सी I S F की बात कर लें, ओ बी सी कैटेगरी में जनरल एरियाज़ में तो अराउंड वन थर्टी सेवन का कट ऑफ गया हुआ, जो कि पूरे देश में अगर मैं एनालाइज करके देख रहा था तो उत्तर प्रदेश का ही सबसे ज़्यादा जो है कट ऑफ यहाँ देखने को मिला है। तो चलिए फाइनली ये चीज़ क्लोज होती है। अब ये चैप्टर तो डिस्कशन का है ही। वहीं अगर हम मेल कैंडिडेट्स को देखने की कोशिश करते हैं तो अगर हम एस एस एफ कैटेगरी की स्पेशली बात कर लें तो देख सकते हैं ई डब्ल्यू एस में वन फोर्टी एट गया और you are में वन फोर्टी नाइन। अगर टेक्निकली मैं देखूँ तो अस्सी परसेंट से एबव स्कोर वाले ही कैंडिडेट एस एस एफ में, मतलब ऑल इंडिया जो वैकेंसी है उसमें अपनी जगह बना पाने में कामयाब हुए हैं। और पढ़ाई इस लेवल की होनी चाहिए बच्चा, अगर आप वाकई में चाहते हैं कि जो है अपने आप को शत प्रतिशत जो है श्योर शॉट करना, तो अस्सी परसेंट का एक आंकड़ा आपको मोटा मोटा दिमाग में रखना पड़ेगा। जब तक वो आंकड़ा आप अपने दिमाग में नहीं रखेंगे तब तक आपके लिए चैलेंजेस खड़े रहेंगे। उत्तर प्रदेश की अगर हम ध्यान से देखने की कोशिश करें, असम राइफल में अगर हम ई डब्ल्यू एस कैटेगरी देखें तो वन थर्टी फोर का स्कोर गया, B S F E W S one thirty three गया, C I S F general category E W S में वन फोर्टी वन गया। तो आप स्कोर देख लें कि एग्जैक्टली एटी परसेंट का ही आंकड़ा हमें सी I S F अगर हम ओ बी सी कैटेगरी की भी जनरल में बात कर रहे हैं तो आपका ये स्कोर गया। वहीं C R P F general category में बात करें तो एक सौ पैंतीस के आसपास आपका गया। तो इस तरीके से आप देखें तो स्टैंडर्ड बहुत अच्छा मेंटेन है। I T B P में एक सौ छत्तीस के आसपास गया। एस एस बी की बात कर लें हम लोग तो उसमें एक सौ इकतालीस के आसपास जनरल कैटेगरी में ओ बी सी जो है जनरल एरियाज में जो है ओ बी सी कैटेगरी का ओवरऑल।
तो स्कोर अगर आप टेक्निकली देखें तो कहीं ना कहीं जो है आपको बहुत अच्छा पढ़ना होगा। अनरिजर्व में तो अलग ही कहानी है पूरी की पूरी। अगर सी I S F की बात करें वन फोर्टी थ्री का स्कोर गया, बी एस एफ में बात करें वन थर्टी फोर गया, वहीं असम राइफल की बात करें तो वन थर्टी सेवन का स्कोर गया हुआ है। तो ये स्थिति है। सी I S F में भी आप देख लें, किसी में भी देख लें, एग्जैक्टली एस एस बी में भी देख लें आप जो है अनरिजर्व कैटेगरी में तो ये स्कोर गया हुआ है। बट एग्जैक्टली मैं टेल मैं क्या बताना चाहता हूँ कि उत्तर प्रदेश ने वाकई में थोड़ा हैवी स्कोर किया है। अब अल्टीमेट आपके लिए बहुत ज़रूरी हो जाता है बेटा कि आ, बिल्कुल सीरियस तरीके से लगे अगले एग्जाम के लिए। अभी जो होना तो हो गया, जो बच्चे हैं बहुत ज़्यादा ज्वाइनिंग को मत घबराइएगा लेकर के, ज्वाइनिंग आ जाएगी। ज्वाइनिंग के बाद जो डॉक्यूमेंटेशन की बात है वो प्रॉपर ढंग से फुलफिलिंग हो जाएगी। ज्वाइनिंग लेटर में सारे इंस्ट्रक्शंस रहते हैं, समय भी मिलेगा, तीस अगस्त तक आप सबको ज्वाइनिंग लेटर मिल ही जा रहा है, तो समय रहेगा, वो सब हो जाएगा। उस पर वीडियो स्पेशल एक लेके आऊँगा अभी, जो डॉक्यूमेंट स्पेशल रहेगा ज्वाइनिंग के लिए क्या क्या चीज़ें कैसे ध्यान देना है। एक बार दिल से बहुत बहुत कंग्रेचुलेशन। आशा करता हूँ सारे डाउट सारे कॉन्सेप्ट आपके क्लियर हो गए होंगे। बट कोई क्वेरीज है तो कमेंट सेक्शन में जरूर मेंशन करिए। बट इन सब के बीच एक चीज़ जरूर कहना चाहूँगा कि जो बच्चे सफल नहीं हुए हैं, अगला फॉर्म आने वाला है, तैयारी में लगो बच्चा। और MKC के साथ लग के मैं श्योर शॉट करता हूँ कि आप रिटर्न से लेके फिजिकल से लेके मेडिकल तक श्योर शॉट सफलता लेके फाइनली ट्रेनिंग सेंटर का हिस्सा बनोगे। उसके लिए कॉल कर सकते हो nine six nine six double three double zero double three पर, और कुछ बच्चों के इंटरव्यूज जल्दी देखने को मिलेंगे। Thank you so much, good luck, जय हिंद, जय भारत।